रमस्कार दोस्तों मैं सेज़ फीर संदू आपका सुबह सवीरे एक परी में स्वागत करती हूँ जिसमें क्यमात लिए रोज एक नहीं पहेली और एक जिक का कुशन लेकर आते हैं तो दोस्तों हुमारी कल की पहेली थे पैसा खोब लुटाती हूँ घर घर पूजी जाती हूँ मेरे बिनाना बने काम बच्चों बताओ इस देवी का नाम और दोस्तों इसका कर्क टंसर है मा लक्ष्मी क्योंकि मा लक्ष्मी हम सबको धन प्राप्त करवाती है और इसके साथ वो घर घर में पूजी भी जाती है और इनके बिना हर काम अधूरा ही रहता है और दोस्तों हमारा कल का जीक का कोशन था हुमन बॉडी के टंपरेचर को कौन मंटेन यानि एक दम परफ्रेक्ट करके रखता है और दोस्तों इसका कर्रेक्ट अंसर है हुमन बॉडी के टंपरेचर को हाइपो थलमस एक ग्लैंड है यानि एक करंती है जो कि ब्रेन में होती है यानि हमारी दिमाग में होती है और इसके साथ वो नर्वस सिस्टम से भी लिंक्ट होती है जो कि हमारे जो बॉडी का टंपरेचर है उसे नहीं तो जादा गरम होने देती है और नहीं जादा ठंडा वो ये ग्लेंड बिल्कुल हमारे टंपरेचर को मंटेन करके रखता है और दोस्तों इन दोनों कोशन का करेक्टर अंसर दिया है लगभग सभी ने तो चलिए दोस्तो देखते हैं हमारा आज का जीक का कोशन तो दोस्तों हमारा आज का जीक का कोशन है हमारा दिल एक मिन्ट में कितनी बार दड़कता है और इसका अंसर दी जगा जल्दी से जल्दी कमेंड बॉक्स में तो दोस्तों हमारी आज की पहली है वह पाले नहीं बैंस ना गाएं फिर भी दूद मलाई खाए घर भैटे ही करे शिकार शीष्टे में भी है वह मुसिया वह पाले नहीं बैंस ना गाएं फिर भी दूद मलाई खाए घर भैटे ही करे शिकार शीष्टे में भी है वह मुसी यार और इसका अंसर दीजेगा जल्दी से जल्दी कमेंड बॉक्स में